कि नमस्कार दोस्तों मैं विनीता सिन्ना एक बार फिर अपने चैनल पे आप सभी का हादिक अभिननन करती हूं दोस्तों आज हम बात करेंगे मेजर अरकाना के 14 नंबर के काड की टेंप्रेंज की टेंप्रेंज यानि सैयम तो चलिए हम समझते हैं इस कार्ड के ओभराल सिंबलोजी को मिनिंग को यह कार्ड क्या कहता है हम इस कार्ड में देख रहे हैं कि एक एंजल टाइप परसन है जिसके दो विंग्स है यानि यह एंजल है सिर के पीछे रासनी है यानि डिवाइन एनर्जी है सिर पे स्टार है जो इस प्रिश्वल एनर्जी को रिप्रेजेंट कर रहा है हम इस कार्ड में देख रहे हैं कि इस परसन के हाथ में दो कप है जो लेफ्ट से राइट में कुछ लिक्विड फ्लो कर रहा है ये left to right जो है ये unconscious to conscious mind को represent कर रहा है dress भी हम देख रहे हैं कि बिल्कुल white dress है gown type यानि देखने से ही ये person spiritual type दिख रहा है इस person के heart पे एक square shape है और square के बीच में triangle है square shape represent करता है strong heart को साथ ही हम देख रहे हैं कि heart पे एक square shape है जिसमें triangle बना हुआ है यानि ये person जो है ये strong hearted है ये चारों तरफ की हकीकत को जानने वाला है और spirit power को भी ये sow कर रहा है दूसरा चीज ये रिप्रेजेंट कर रहा है square यानि इसमें 4 है और triangle यानि 3 ये seven number को भी रिप्रेजेंट कर रहा है ये seven number seven chakra को भी रिप्रेजेंट यहां पे कर रहा है आगे हम देखते हैं कि एक उगता हुआ सूरज है और एक रस्ता है जो बिलकुल सूरजी की तरफ आ रहा है यानि ये sow कर रहा है end of path को जो एक positivity को एक ऐसा रस्ता है जो बिलकुल सूरजी तक लेकर के जाएगी साथी हम देख रहे हैं कि इस person का एक pair पानी में है एक pair बाहर है यानि ये person give and take को बहुत अच्छी तर समझने वाला और stability और emotion दोनों तरीके से ये काम करने वाला person है पीछे बहुत सारे ग्रिंजी है ग्रिंजी जो है वो growth को represent करता है flowers जो है वो भी growth को represent करता है साथी हम देख रहे हैं कि पानी में एक मचली दिख रही है में मचली जो है ये कोई आने वाली खुसी को represent कर रहा है इस तरह ये card जो है temperance का card ये बहुत ही positive card है ये card किसे नहीं कारी के लिए निकलता है तो उसका answer yes में होगा job के लिए business के लिए marriage के लिए तो answer yes में ही होगा यानि ये positive काम है उस काम में बहुत ही सफलता मिलेगी यानि इस तरीके से हम कह सकते हैं कि अगर कोई person carefully control of factor के साथ में अगर कारी को करता है तो success उसे आवसी ही मिलेगी अगर ये partnership के लिए भी अगर ये card आता है business में तो इसमें harmonious partnership को represent कर रहा है यानि सयम के साथ में balancing way में conscious and unconscious and subconscious mind को control way में चले तो एक रस्ता है जो बिलकुल सुरी के चप ले करके जाएगी जो एक बहुत अच्छी prosperity को बहुत अच्छे luck को सो कर रहा है 14 नमबर के card के लिए हमें पता है कि ये बुद्ध का card है तो नौथ direction में अगर बुद्ध की remedies बुद्धवार को की जाए तो इनके लिए बहुत ही फाइदे मंद रहेगा इसके साथ ही दोस्तों अब मैं आप सबसे बिदा लेती हूँ मिलती हूँ कल फिर एक नए वीडियो के साथ में एक नई जानकारी के साथ तब तक आप मेरे वीडियो को देखें लाइक करें शीयर करें साथ ही मेरे चैनल को अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें धन्यवाद